जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। दोस्तों, बिहार में बीपीएससी के माध्यम से शिक्षक बहाली का तीसरे चरण का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है, लेकिन क्या ये धोखा नहीं है? आप खुद से अपने आप को देखिए और सवाल सरकार से पूछिए, क्योंकि अब तो कोई आवाज नहीं उठा रहा है, क्योंकि ऐसी सरकार आ गई है ना, कोई आवाज उठाने से डर भी रहा है। इनफैक्ट यही नहीं, बहुत सारे यूट्यूब चैनल तो कुछ बोल भी नहीं रहे अब तो, लेकिन यही जो पिछली सरकार थी उस पर चढ़े रहते थे लोग। मैं देखिए सपोर्ट नहीं कर रहा हूं किसी सरकार का या किसी पार्टी का, लेकिन मैं उन सभी से पूछ रहा हूं कि अब वो कहां लोग सो गए? इतने छात्र नेता उग्र थे उस सरकार में कि जो बोल रहे थे वो चीजें हो रही थी, उनको उनकी बातों को सुना जा रहा था। लेकिन अब क्या हो गया है यहाँ? अब छात्रों के हित में धोखा नहीं दिख रहा आप लोगों को। यहां पर आज आखिरी डेट है 23 फरवरी फॉर्म भरने का, लेकिन अभी तक ऑफिशियल वेबसाइट पे कोई अपडेट नहीं दिया गया है कि कितने पद की वैकेंसी है टोटल। सिर्फ और सिर्फ अभी ऑफिशियल तौर पे देखिएगा तो एक जनता दल यूनाइटेड के ट्विटर हैंडल पे बताया गया कि सतासी हजार वैकेंसी देंगे। उससे पहले बोला गया था कि पैंसठ हजार वैकेंसी देंगे। उसके बाद अब ये एक नोटिफिकेशन वायरल हो रहा है मार्केट में कि 1 लाख से ज्यादा पद की बहाली आ सकती है इस विभाग में। अब सोचिए ये फेक है नोटिफिकेशन की क्या है, मैं तो समझ नहीं पा रहा हूं इस चीज को लेकर। अगर वो सही होता तो अब तक यहाँ वेबसाइट पे दिखता वो चीज। हाँ, भगवान करे कि वो सही हो जाए ताकि आपको संख्या ज्यादा मिल जाए आवेदन करने को लेकर। लेकिन छात्र भी फॉर्म नहीं भर रहे, बहुत सारी समस्याएं हैं, इन समस्याओं को लेकर कोई आवाज भी नहीं उठा रहा है, कोई बोल नहीं रहा है। कुछ तथाकथित पत्रकार लोगों को बुलाकर और अपना इंटरव्यू दे दे रहे लोग कि इतना वैकेंसी हो सकता है, इतना बहाली हो सकता है। अरे कितना होगा आप उसका सवाल सरकार से पूछिए ना। आप लोग इतने बड़े शिक्षक हैं, शिक्षकविद हैं, पटना में रहकर छात्रों को पढ़ाते हैं, हाँ, उनके हित में ही बात कीजिए। आप लोग में से कोई ऐसे टीचर नहीं है, मैंने देखा बहुत कम ऐसे लोग हैं जो कि एज ओवर एज वाले छात्रों के लिए कोई आवाज उठा रहा है, जबकि इन छात्रों का तो पूरा का पूरा हक बनता है। और इनकी संख्या अगर ओपन कर दी जाए कि ओवर एज वाले छात्रों को आवेदन करने का मौका दिया जाए तो कम से कम नहीं भी तो यहां पे बता दें कि 1 से 1.5 लाख ऐसे छात्र होंगे जो कि ओवर एज में फॉर्म भरने के लिए बैठे हुए हैं, कम से कम नहीं भी होंगे तो। तो 1 लाख फॉर्म अगर जाएगा तो क्या समस्या है? जबकि ये वैकेंसी अगर देखिएगा तो इन्हीं की वैकेंसी है। कितने अभी, अच्छा, कितने फॉर्म अभी तक भरे गए, क्योंकि मैंने थंबनेल पे भी यही लिखा है कि अभी तक कितने फॉर्म भरे गए होंगे, तो इसका आंकड़ा मैंने आपको पिछले वीडियो में दिया है कि अभी देखिए ज्यादा नहीं, 2 लाख के करीब करीब जो फॉर्म भरे गए हैं, ठीक है, 2 लाख के आसपास फॉर्म, लेकिन उससे ये थोड़ा सा और ज्यादा हो सकता है, ये लोग शामिल होंगे तो, और इनको शामिल करना भी चाहिए ओवरेज वालों को, क्योंकि इनका हक है इस बहाली के ऊपर और इनको यहाँ पे आवेदन करने का मौका देना चाहिए। मैंने इसके पीछे कितने तथ्य रखे हैं, इनके लिए हमेशा आवाज उठाया है, बोला भी है कि ओवरेज वालों को क्यों नहीं। आप इधर देखिएगा तो 2013 के बाद कोई एसटीईटी नहीं लिया गया, जब लिया गया 2019 और 23 में तो इनको एक ही मौका या दो ही मौका देकर क्यों छोड़ दिया गया? ये तो बात अलग है कि इनके लिए कोई बोल नहीं रहा है। बार बार हम वीडियो बना रहे हैं ताकि सरकार तक ये सवाल, ये, ये सब जो है पहुंचे उन तक, लेकिन मेरे बोलने से नहीं होगा। सिर्फ मैं भी आपको ये क्लियर कर दूं कि मेरे सिर्फ बोलने से नहीं होगा, मैं सिर्फ आपकी बातों को पहुंचा सकता हूं। आपको अपने हित में जाना होगा, शिक्षा विभाग जाना होगा, जो नए शिक्षा मंत्री मिले हैं आपको इस बार, उनसे क्यों नहीं चर्चा हो रही है? देखिए, पॉलिटिकल अगर मैं घुसूंगा, पॉलिटिकल बातें करूंगा, तो यहाँ पे आप लोग कहेंगे कि सर आप तो पक्ष ले रहे हैं विपक्ष का, लेकिन मैं पक्ष नहीं ले रहा हूं। वही सरकार थी जब जब वो शिक्षा मंत्री थे तो आप लोग चढ़ चढ़ के जाते थे वहां पे अपनी बातों को रखने, शिक्षा विभाग में पहुंचते थे अपनी बातों को लेकर, बार बार, एक दो दिन नहीं, कितने बार चीजों को सुधार करवाया गया। बीएसईबी का वेबसाइट हमने सुधारवा सुधार करवा दिया, इतना आवाज हम लोगों ने उठाया। तो वो सरकार जब सुन रही थी तब तो, लेकिन ये सरकार सुन रही है क्या आपकी? इस बात को आपको थोड़ा समझना पड़ेगा। आप अपनी बातों को लेके जा रहे हैं, वहां से आपका पत्राचार भी नहीं किया जा रहा है, कौन है आप, क्यों आए हैं, और वहां से हटा दिया जा रहा है। आपकी बातों को सुना जा रहा है नहीं, तो आपको एक बार जाने से भी नहीं होगा ना, वहां पे आप पहुंचिए, अपनी बातों को समझाइए चीजों को कि क्यों हमें जाना चाहिए, क्यों हमको आवेदन करने का मौका देना चाहिए। तो सिर्फ एक सरकार पे आप लोग चढ़ेंगे और अच्छा, वो कुछ ऐसे भी यहाँ पर तथाकथित छात्र नेता लोग हैं जो कि हर बात के लिए आवाज उठाते थे, अब सब सो गया है लोग। मैं उन सबको भी बोलूंगा कि अब क्यों नहीं आखिर आवाज आप लोग उठा रहे हैं? छात्र हित में आप लोग बात करते हैं और छात्र आप लोग को नेता बनना है तो सिर्फ एक ही पार्टी के सम, समक्ष होकर नेता बनना चाहते हैं। इस पार्टी के विरोध में जाके आप लोग क्यों नहीं वहां पे आखिर अपनी बातों को रख रहे हैं छात्रों की? इनको मौका मिलना चाहिए। देखिए, ये बात अलग है कि सरकार इनको अनसुना कर रही है और अगर इस बार इनको मौका नहीं मिला तो टीआरई फोर तो भूल ही जाइएगा, आप लोग को बैठने का मौका मिलेगा। मैं आपकी बातों को वहां रख रहा हूं, जो भी अपडेट आएगा मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। लेकिन आगे चलते हैं और इस बहाली की बात करते हैं कि अभी तक कितने फार्म, एक न्यूज अपडेट भी आया है यहां पर। देखिए, शिक्षक भर्ती में सबसे कम आवेदन अभी जो है उच्च माध्यमिक को प्राप्त हुए हैं। देखिए, तीसरे चरण की नियुक्ति है और सबसे अधिक आवेदन देखा जाए तो छठी से आठवीं के लिए गया है। तो उसके पीछे कारण है क्योंकि देखिए इन लोगों ने मांग किया था, क्या मांग किया था? मांग किया था कि सर हमें जो है सीटीईटी को मौका दिया जाए, है ना। तो जो सीटीईटी 2024 वाले अपीयरिंग वाले थे वो तो पास हो गए, उनका रिजल्ट भी आ गया, तो इनके लिए तो भाई ये गुड लक है कि ये अब आवेदन कर सकते हैं। जिसके चलते छठी से आठवीं के लिए यहां पर देखिएगा तो जो भी आवेदन प्राप्त हुए सबसे अधिक प्राप्त हुए और सबसे कम आवेदन उच्च माध्यमिक हो गया है। अब बताइए, एक तो वैकेंसीज भी इसका कम कर दिया गया। बताया जा रहा था कि अट्ठाईस हजार वैकेंसी दिया गया, बताया जा रहा था कि ये चालीस हजार वैकेंसी हो सकती है इस विभाग में, लेकिन रोस्टर तैयार होकर जो आया है, रोस्टर तो अभी ऑफिशियल तौर पे किसी को दिखाया नहीं जा रहा है और ना ही बताया जा रहा है कि कितने पद में किस क्लास के लिए कितनी वैकेंसीज है या किस सब्जेक्ट के लिए कितनी वैकेंसी है। ये दिखाना चाहिए कि नहीं दिखाना चाहिए, आप लोग खुद बोलिए। यहाँ पे आप लोग कोई सवाल करना ही नहीं आ रहा है। आप लोग ट्विटर पे अलग अलग तरीके से आप लोग जाके वहां पे अपनी बातों को रखते हैं। आप लोग को शिक्षा विभाग पहुंचना चाहिए इस बात को जानकारी लेने के लिए। आज लास्ट डेट है तेईस फरवरी और अभी तक आपको जानकारी नहीं है कि हम किसके लिए फॉर्म भर रहे हैं, किस क्लास में कितने पद हैं। अब यहाँ पे देखिएगा तो इसमें सबसे कम आवेदन आए हैं और संख्याएं भी यहाँ पे कम कर दी गई हैं। क्यों? कारण इसके पीछे, क्योंकि बहुत लोग ये सोच रहे हैं कि हम जो है यहाँ पे आवेदन तभी करेंगे जब हमें संख्याएं पता चलेंगी, अपना अटेम्प्ट खराब नहीं करेंगे। और अटेम्प्ट को लेकर बता दें कि अभी भी बहुत सारे जो छात्र सवाल पूछ रहे थे कि कितने अटेम्प्ट मिलेंगे सर, तो देखिए तीन ही अटेम्प्ट है अभी आप लोग का ऑफिशियल तौर पे। जो बहुत लोग ट्विटर पे लिख दे रहे हैं कि पांच मिलेगा, अभी तक तीन ही है। हाँ, सक्षमता परीक्षा जो नियोजित शिक्षक है उनको पांच अटेम्प्ट मिल गया है, ये बात वहां पे पुष्टि हो चुकी है, जिसमें कि आपको तीन ऑनलाइन एग्जाम होगा और दो ऑफलाइन एग्जाम होगा। तो ये बातें रखी गई हैं, उनको भी लेकर विरोध हो रहा है, उनको भी लेकर वो लोग नहीं देना चाहते एग्जाम, लेकिन कुछ लोगों ने वहां पे फॉर्म भरा है, मैं उसका भी एक न्यूज दिखला दूंगा अभी आप लोग को। लेकिन यहाँ पे तीन ही अटेम्प्ट है आपको, तो ये सोचकर भी लोगों ने यहाँ पे कम आवेदन किया है, इस चीज को ध्यान में रखिएगा कि वैकेंसीज कम कर दी गई हैं। एक से पांच के लिए एक लाख तीन हजार आवेदन हुए, तो छठी से आठवीं के लिए एक लाख बयालीस हजार, यानी कि एक लाख यहाँ मानिए और डेढ़ लाख यहाँ मानिए, तो ढाई लाख ये हो गए। और नौवीं से दसवीं के लिए यहाँ पर एक लाख दो हजार पचास, तो ये आपका मान के चलिए एक लाख ये मान लीजिए, तो साढ़े तीन लाख के अप्रॉक्स यहाँ पे। और उच्च माध्यमिक में अभी तक जो है सैंतीस हजार नौ सौ छप्पन ही आवेदन आए, जबकि सीट यहाँ पे अट्ठाईस हजार ही है। तो सोचिए कि कंपटीशन तो बिल्कुल जीरो है, लेकिन जो लोग फॉर्म नहीं भरे, मैं बोलूँगा कि फॉर्म भर दीजिए और सरकार से मांग कीजिए कि जल्दी हम लोग का जो है ऑफिशियल तौर पे बताया कि कितना वैकेंसी कितना है। आज लास्ट डेट हो गया, ये लोग बोले थे कि हम लोग पंद्रह तारीख तक ही जारी, दस तारीख तक ही जारी कर देंगे रोस्टर और वैकेंसीज की सीटों की संख्या हम बता देंगे। तो अब ऐसे करते करते तो लगभग साढ़े तीन लाख ही लोगों ने अभी तक अप्रोक्स या चार लाख मान के चलिए लोगों ने अभी तक फॉर्म भरा है। तो ये संख्या तो अभी भी कम है, जिस हिसाब से वैकेंसी है उस हिसाब से देखिएगा तो अभी भी इनकी संख्या बहुत कम है। कंपटीशन बिल्कुल जीरो रहेगा इलेवन ट्वेल्थ में खासकर। और नाइन टेंथ की बात करें तो यहाँ पे वैकेंसीज कम है, तो इसमें भी ज़्यादा लोग आवेदन किए नहीं, यहाँ भी आसान है। और देखिए आसान तो नहीं कह सकते हैं, क्योंकि अगर ये लोग पेपर टफ कर देंगे तो आप लोग का फिर सिलेक्शन ही मुश्किल हो जाता है, फिर पता चलता है कि हिंदी वाले सेक्शन को ही गायब करना पड़ता है। तो ये तो आदत है लोग की नियमावली बीच में बदलने की, बीपीएससी की, तो बीच बीच में नियमावली बदल बदल के लोग बाहर लेते हैं अपने मन से, जैसे मन वैसे होता है। यहाँ पे तो यहाँ पे कोई संविधान के थ्रू आप लोग का एग्जाम नहीं होता है संवैधानिक तौर पर अगर देखिएगा तो, ये तो जब मन करेगा इनका तब खेल का नियम लोग बदलेंगे और तब आप लोग को जिसको पास करना हो उसको पास करेंगे। तो ये सिस्टम चल रहा है यहाँ पे, लेकिन जो भी अपडेट है मैंने आपको यहाँ पे बताया है। देखिए एक अपडेट और है हमारे पास जो कि मैं आपको थोड़ा दिखलाना चाहता हूँ इस बहाली की प्रक्रियाओं को लेकर, कि जो वैकेंसीज हैं लगभग, है ना, कि एक से पाँच के लिए जो है यहाँ पर कुल अट्ठाईस हज़ार छब्बीस पदों की अपडेट है। वहीं पे कक्षा छः से आठ के लिए उन्नीस हज़ार छः सौ पैंतालीस कुल टोटल सीट, कक्षा नौ से दस में तेईस हज़ार और यहाँ पे जो है लगभग उनतीस हज़ार आठ सौ ये सीटों की संख्या है। ये पुरुष महिला को छोड़ दीजिए, मतलब ये तो मतलब मैंने एक आंकड़ा यहाँ पे रखा था कि हो सकता है कि लोग आवेदन कर सकते हैं इतने, है ना, लेकिन ये जो है आंकड़ा यहाँ पे ये दिख रहा है आपको, और ये संख्याएं जो है लगभग पैंसठ हज़ार सात सौ नौ पद के लिए हमने बताया कि ये आ सकता है। सतासी हज़ार लोग बोल रहे हैं कि इतनी संख्याएं आ सकती हैं, आ जाए तो बहुत बढ़िया है। एक लाख भी लोग अभी मार्केट में भी जो मैंने पीडीएफ दिखाया आपको, एक लाख भी आपका यहाँ पे अपडेट आ रहा है कि एक लाख का पदों का संख्या भी आ सकता है, एक लाख दो हज़ार का कुछ नोटिफिकेशन वायरल हो रहे हैं। तो ये सब चीज़ें अभी देखिए तब तक फेक है जब तक कि ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं आया था, और आज नहीं तो अब कब, ये भी तो एक सवाल है। और डेट तो एक्सटेंड होना ही चाहिए, अगर ऑफिशियल आज डेटा देता है आयोग, बीपीएससी जो है वेबसाइट पर अगर देता है तो डेट तो एक्सटेंड होना चाहिए फॉर्म भरने का, ताकि और भी छात्र यहाँ पे उनको मौका मिल सके।
एक छात्र सवाल पूछ रहे थे कि सर क्या यहाँ पर एग्जाम का डेट भी एक्सटेंड होगा? तो एग्जाम का डेट देखिए आपका जो है ना मार्च में सात तारीख से लेकर सत्रह तारीख के बीच में संभवतः हो जाएगा, जिसका कि एक आंकड़ा भी आया हुआ था कि आठ को, पंद्रह को और उन्नीस को, ऐसा कुछ था आंकड़ा ऐसे ही। तो देखिए ये जो है ना इसी बीच में आपका ये एग्जाम लिया जाएगा संभवतः है। हाँ, ये अगर डेट एक्सटेंड हुआ एग्जाम लेने का तो ये फिर आचार संहिता के बलि चढ़ जाएगा बहाली, और ये बहाली का एग्जाम भी अब आचार संहिता के बाद ही होगा। अगर सरकार बनी इनकी तो ठीक, नहीं बनी तो फिर ये अटकी रहेगी। तो सवाल सिर्फ ये है हमारा कि एक ही आपको जो है विभाग, एक ही सरकार से, एक ही पार्टी पक्ष से सवाल नहीं पूछना है। इस पार्टी से भी पूछिए, ये भी आप ही की पार्टी है, ये भी आप ही की सरकार है, क्योंकि मुख्यमंत्री तो वही है ना। अब भले ही अभी थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी बातों पे गुस्सा हो जा रहे हैं मुख्यमंत्री जी, लेकिन अपनी बातों को तो पहुंचाने का प्रयास किया जाए। और मैं सबसे पहले तो उनके लिए आवाज़ उठा रहा हूँ कि ओवर एज वालों को मौका दिया जाए, लगातार मांग कर रहा हूँ। सी टेट वाले तो अप्लाई कर ही चुके हैं अब, है ना, वो करेंगे, अब अप्लाई करेंगे। जहाँ पे उनको कंफ्यूजन हो रहा है रोल नंबर को लेकर, सॉरी वहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर को लेकर, तो वहाँ रोल नंबर लिखिए आप लोग, है ना, या फिर एनए भी लिखते हैं तो चलेगा, लेकिन एनए देखिए पिछली बार जो है ना आयोग ने मना किया था लिखने को, है ना, तो आप लोग जो है रोल नंबर लिख सकते हैं वहाँ पे, और डेट ऑफ इशू यानी कि जिस दिन आपका रिजल्ट आया हुआ है वो लिख दीजिएगा, ये तो ये अप्लाई कर देंगे। फिर यहाँ पे एक मांग उठी थी कि एस टी टी अपियरिंग वालों को भी मौका दिया जाए, तो इन्होंने तो साफ साफ नोटिफिकेशन लिख दिया कि हम अपियरिंग वालों को किसी को मौका नहीं देंगे, लेकिन इनका रिजल्ट आ चुका है तो इनकी संख्या बढ़ी, ये आ जाएंगे तो एक से डेढ़ लाख फॉर्म और आ सकते हैं, है ना, एक से एक लाख के आसपास का तो फॉर्म आ ही सकता है इनके आने से। तो ये जानकारियां हैं यहाँ पर, है ना, और ये फॉर्म भरने वाले जो लोग हैं उनकी जानकारी यहाँ पे ये दी गई है। तो ये छोटा सा अपडेट था दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से, और ये संख्याएं कम क्यों है ये हमने आपको बताया सारा कारण, लेकिन आप लोग भी उठिए, आवाज़ लगाइए, और जैसे ही ऑफिशियल अपडेट आएगा हाँ हम आप तक साझा करेंगे। फिलहाल ये तो जो अपडेट आया हुआ है इस बहाली का कि ये एक लाख एक दो हज़ार के आसपास का ये बताया जा रहा है, अब ये कितना सच है ऑफिशियल अपडेट आने के बाद ही हम आपको साझा करेंगे। फिलहाल इसको आप लोग भी अभी फेक ही समझिए। जय हिंद।